हेलो फ्रेंट आज की वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा किस तरह से आप गूगूल पे एप्लिकेशन को प्लेस्टोर से डानलोड करके किसी भी बैंक के साथ लिंक कर सकते हैं तो देखिए मैं प्लेस्टोर ओपेन कर लिया हूँ अब यहाँ पर गूगूल पे एप्लिकेशन को सार्च करके डानलोड करके इंस्टॉल करूँगा उसके बाद बैंक एकाउन के साथ लिंक भी करूँगा और मैं खुद भी बैंक एकाउन के साथ लिंक करने वाला हूँ तो देखिए Google पे application नाइट हो रहा है और पूरा का पूरा प्रूसेस मैं आपकी आँखों के सामने ही करके दिखाऊंगा तो देखिए Google पे application इंस्टल हो रहा है देखिए install हो गिया अब open हो गिया थोड़ा scan हो रहा है उनके बाद open पे click करूँगा तो देखिए scan हो गिया अब मैं Google पे application को open कर रहा हूँ अब यहाँ पर देखिए mobile number पूछ रहा है आप जिस mobile number से Google पे application को register करना चाहते है उसी mobile number इसी handset पे insert होना चाहिए और इस mobile number आपकी bank account के साथ link भी होना चाहिए mobile number इंटर हो गिया अब next पे click कर दिया अब six digit का एक OTP आएगी इस OTP इहाँ पर set करना होगा तो OTP searching हो रहा है देखिए OTP आ गई है OTP auto verify इहाँ पर ले लेगा अगर नहीं लेता तो आपको इहाँ पर type करना होगा तो देखिए OTP auto verify ले लिया है अब यहाँ पर देखिए आपको four digit का Google pin set करना पदेगा तो यहाँ पर देखिए create drive पे click कर दिया और मैं set कर लिया हूँ अब यहँ पर देखिए OTP का option दिखाई दे रहा हो ओके पे आपको click करना होगा उसके बाद allow पूछे का allow पे क्लिक कर देना है आप यहाँ पे ध्यान से देखिए यहाँ पर उपर डाय तरप एक logo शो कर रहा है इस logo पे क्लिक करना होगा और उनके बाद थोड़ी उपर 3.menu शो कर रहा है यहाँ पे क्लिक करके आपको एक referral code का इस्तिमाल करना होगा तो देखिए यहाँ पर एक line शो कर रहा है आप यहाँ पर किसी भी referral code का इस्तिमाल कर सकते है अगर आपके पास कोई referral code नहीं है तो आप मेरा referral code यहाँ पर इस्तिमाल कर सकते है अगर referral code यहाँ पर ठीक से दिखाई नहीं दे रहा है तो आप title पे या description पे देखिए referral code को और रेफाराल कोट यहाँ पर इंटर करके आपको एपलाई कोट पे क्लिक कर देना होगा तो देखिए रेफाराल कोट मैं एपलाई के क्लिक कर दियो अब यहाँ पर देखिए रेफाराल कोट एपलेट शोकर है अब यहाँ पर थोड़ा बैक करके आपको यहाँ पर देखिए add a bank account यहाँ क्लिक करना होगा और उसके बाद आपको आपको किसी भी bank के साथ लिंग करना होगा मैं Paytm Payment Bank के साथ लिंग करूँगा तो Paytm Payment Bank यहाँ टाइप करके set कर रहा हूँ देखिए Paytm Payment Bank निकल आ गया अब इनके उपर क्लिक करके allow care के send पे क्लिक कर देना होगा देखिए mobile number की मददम से bank finding हो रहा है आपकी mobile number चालू रहना चाहिए तो देखिए finding हो गया अब यहाँ पर start पे क्लिक करना होगा आपकी जो एटीम कार्ड है Paytm Payment Bank का जो मेरा एटीम कार्ड है उस एटीम कार्ड की जो last six digit है पीछे वाला उस six digit को यहाँ पर type करना होगा आप किसी भी बैंक की एटीम कार्ड को यहाँ पर type कर सकते है तो चलिए मैं एटीम कार्ड की last six digit code को type कर रहा हूँ उसके बाद एटीम कार्ड की पीछे एक स्पाड़ी डेट इस तरह से दिखेगा आपको देखके यहाँ पर type करना होगा उसके बाद यहाँ next पर क्लिक करके आपको create pin पर क्लिक कर दना होगा उसके बाद फिर से एक OTP वेरिफाई होगी और उसके बाद आपको आपकी पसंद का एक पीं सेट करना होगा फोर डिजिट या शिक्स डिजिट का और वह भी आपको दो बार कॉम फार्म करना पड़ेगा उसके बाद यहाँ क्लिक करके आपको wait करना होगा क्यूंकि bank add हो रहा है देखिए bank add हो गया आप यहां इसको पर क्लिक करना होगा तो देखिए यहां आप Google Pay से First Transaction करके आपको दिखा रहा हूँ Friends, Google Pay का First Transaction Update से रुपया करोगे तो आपको दो reward cut मिलेगा अगर आपके का First Transaction कहने की कोई नमबर नहीं है तो आप मेरे नमबर पे आप एक रुपया सेन कर सकते है तो देखिए मैं Google पे एप्लिकेशन को उपन कर लिए हो अब यहाँ पर आपकी फोडिजिट पीन वो पूछेगा उसके बाद यहाँ पर देखिए आपकी Google Pay का जो Home Page है वो उपन हो गया आप यहाँ पर देखिए तो आप देखिए मोबाइल नमबर मैं टाइप कर रहा हूँ टाइप करके जो Google पे यूजिए या जो पे टियेम या भीम यूजिए उसकरता है उनको मैं सेन कर सकते हूँ तो देखिए मोबाइल नमबर टाइप हो गया है अब यहाँ पर देखिए नीचे पे की आप्शन श क्लिक करना होगा उसके बाद अलाय। अंप आ जा टाइप करना होगा देखिए पेमेंड पूसेसिंग हो रहा है दन हो गिया अब देखे मेरे को फास्ट रिवार्ड करद मिला defending आपको只ंट रिवार्ड करद मिला Hammal प्रस रिवार्ड मिला है है Planet कि रॉनिल निछे कितना मिला आपको सामने हमें जो मॉर्म उफ cannot करना होगा अब यहां पाद देखिए ब्लू वाला यहां पे क्लिक करना होगा तो देखिए मेरे को कितना मिल रहा है तो देखिए मेरे को पहले 21 रुपया और उसके बाद 11 रुपया मिला था तो फेंस इसी तरह से अब गूगूल पे एप्लिकेशन को प्लेय स्टोर से डाउन प्लेवाद